Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न HP conductor exam के लिए। दोस्तों ये जो क्लास है वो दूसरी क्लास हमारी रहने वाली है। इससे पहले हम एक क्लास जो है इसके लिए डिस्कस कर चुके हैं, इसके लिए हमने प्लेलिस्ट भी बना दिया है दोस्तों, तो आप वन बाय वन करके उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। और इससे पहले हम दोस्तों HRTC conductor का प्रीवियस ईयर का पेपर जो है वो भी डिस्कस कर चुके हैं। और ये जो क्लास है दोस्तों, ये class high court clerk exam के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों उसमें भी जीके से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। और अगर आप दोस्तों इन वीडियो की पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो डिस्क्रिप्शन है उसमें इसका लिंक आपको मिल जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों इकोनॉमी सेक्शन से क्वेश्चन है, perspective plan is drawn up for a period of. तो परिप्रेक्ष्य योजना इतनी समय अवधि के लिए बनाई जाती है, तो आपको बताना है दोस्तों जो पर्सपेक्टिव प्लान होता है ये होता है ब्रॉडर एग्जीक्यूटिव को अचीव करने के लिए किसी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, यानी कि जो लंबे जो लंबा टाइम पीरियड होता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा पंद्रह से बीस वर्ष। तो ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों जो पर्सपेक्टिव प्लान है मैंने आपको बता दिया, यह किसी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ब्रॉडर जो ऑब्जेक्टिव होते हैं उसको अचीव करने के लिए लंबी जो समय अवधि होती है, जिसको हम मान के चल सकते हैं पंद्रह से बीस साल। तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आईआरडीपी स्टैंड्स फॉर। तो आपको बताना है आईआरडीपी का पूर्ण रूप क्या है। तो दोस्तों आईआरडीपी जो है वो काफ़ी कॉमन नेम है, लेकिन इसकी जो फुल फॉर्म है वो कुछ एक को ही मालूम है। तो इसकी जो सही फुल फॉर्म है वो है इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा, इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो बात करें दोस्तों आईआरडीपी की, तो इसको दोस्तों जो सिक्स फाइव ईयर प्लान है उसके अंतर्गत शुरू किया गया था दोस्तों। उन्नीस सौ अठहत्तर में इसे शुरू किया गया था, यानी कि इसकी बात शुरू हुई थी, लेकिन उन्नीस सौ अस्सी से दोस्तों इसको इम्प्लीमेंट किया गया। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। ऑप्शन इसका भी करेक्ट हो जाएगा, integrated rural development programme. Next question है Gandhian economics is based on. तो आपको बताना है दोस्तों जो गांधीवादी अर्थशास्त्र है ये किस पर आधारित है, इंडस्ट्रियलाइजेशन, सोशलिस्ट फाउंडेशन या फिर कैपिटलिस्ट फाउंडेशन या फिर एथिकल फाउंडेशन। तो दोस्तों जो गांधीवादी अर्थशास्त्र है वो आधारित है एथिकल फाउंडेशन पर। तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, नैतिक आधार, इसका राइट आंसर हो जाएगा एथिकल फाउंडेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिस्कल पॉलिसी मीन्स the. तो राजकोषीय नीति का अर्थ है। दोस्तों फिस्कल पॉलिसी का आपको अर्थ बताना है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा, policy of the expenditure and public डेप्ट पॉलिसी। तो ऑप्शन इसका डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the headquarter of World Bank. तो आपको बताना है जो वर्ल्ड बैंक है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, पेरिस, लंदन, जेनेवा या फिर वाशिंगटन डीसी। तो इसका जो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी। दोस्तों हेडक्वार्टर कहाँ है वर्ल्ड बैंक का, तो वो है दोस्तों वाशिंगटन डीसी में। तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। और वर्ल्ड बैंक दोस्तों इसकी स्थापना कब करी गई थी दोस्तों, तो नाइनटीन फोर्टी फोर में इसकी स्थापना करी गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है inflation can be controlled by, तो मुद्रास्फीति को नियंत्रित किया जा सकता है। तो किसके द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है दोस्तों मुद्रास्फीति को? तो मुद्रास्फीति को दोस्तों हम मान सकते हैं दोस्तों मुद्रास्फीति किसे कहा जाता है, यानी कि जो महंगाई होती है उसको डिनोट किया जाता है मुद्रास्फीति से। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रिडक्शन इन पब्लिक एक्सपेंडिचर। तो ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है the base of sustainable development is, संपोषित विकास का आधार है। तो आपको बताना है the base of sustainable development is, तो संपोषित विकास जो है इसका आधार क्या है? सोशल अप्रोच, इकोनॉमिक अप्रोच या फिर एनवायरमेंटल अप्रोच। अगर दोस्तों यहाँ पर ऑल ऑफ these दिया होता तो इसका answer all of the above होना था, लेकिन यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एनवायरमेंटल अप्रोच। ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, एनवायरमेंटल अप्रोच। नेक्स्ट है the world economic outlook report is released by, तो आपको बताना है जो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट है वो किसके द्वारा जारी करी जाती है। ये जो जारी करी जाती है दोस्तों ये करी जाती है आईएमएफ के द्वारा। तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, आईएमएफ। तो आईएमएफ की जो फुल फॉर्म है वो क्या है दोस्तों? International monetary fund. Next है which is not the source of income of union government, इनमें से आपको बताना है कौन सा केंद्रीय सरकार की आय का स्रोत नहीं है। Excise duty, income tax, trade tax या फिर कॉर्पोरेट टैक्स। तो दोस्तों इसमें एक्साइज ड्यूटी, इनकम टैक्स और जो कॉर्पोरेट टैक्स हैं ये स्रोत हैं यूनियन गवर्नमेंट के, यानी कि इनकम के सोर्स हैं, लेकिन जो ट्रेड टैक्स है ये नहीं है। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ट्रेड टैक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है the first Indian economist who won the Nobel prize was, प्रथम अर्थशास्त्री जिन्होंने नोबेल पुरस्कार जीता था, यानी कि प्रथम भारतीय अर्थशास्त्री आपको बताना है जिन्होंने नोबेल पुरस्कार जीता था। कौन थे दोस्तों? वो थे अमर्त्य सेन। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, अमर्त्य सेन। तो कब जीता था दोस्तों इन्होंने? उन्नीस सौ अट्ठानवे में दोस्तों ये पुरस्कार इन्होंने जीता था, आपने याद रखना है 1998। नेक्स्ट क्वेश्चन है which planet is nearest to sun, तो सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है दोस्तों, कौन है सबसे निकट? तो उसके इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, मरकरी इसका राइट आंसर है। और बाकी दोस्तों उसके पास उसके बाद जो क्रम आता है तो ये शुक्र, पृथ्वी और मंगल जो हैं उसके बाद आते हैं, तो ये क्रम वाइज दिए हुए हैं। नेक्स्ट है the mean radius of the earth is approximately, तो पृथ्वी की औसत त्रिज्या है तो आपको बताना है लगभग कितनी है, जो अर्थ है उसकी रेडियस कितनी है अप्रोक्सीमेटली। तो ये है दोस्तों इसका ऑप्शन अप्रोक्सीमेट में हो जाएगा राइट आंसर ऑप्शन बी चौंसठ सौ किलोमीटर। तो अगर बात करें इसकी प्रॉपर दोस्तों छः हज़ार तीन सौ इकहत्तर मीटर जो है दोस्तों इसकी जो त्रिज्या है वो मानी जाती है। नेक्स्ट है on globe the latitude and longitude intersect each other at, तो भूमंडल पर अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा एक दूसरे को काटती हैं, तो कौन सी डिग्री पर काटती हैं दोस्तों? तो ये काटती हैं 90 डिग्री पर। ऑप्शन डी सही हो जाएगा 90 डिग्री।
Next question, in how many time zones has the world been divided? विश्व को कितने टाइम जोन में बांटा गया है? तो दोस्तों विश्व को बांटा गया है 24 टाइम जोन में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा 24। तो दोस्तों जैसे भारत है तो उसमें केवल एक टाइम जोन है जो कि दोस्तों साढ़े बासी डिग्री जो पूर्वी देशांतर है उसको फॉलो करता है। नेक्स्ट है the centre of a cyclone is called. चक्रवात के मध्य को क्या कहते हैं? तो दोस्तों centre of a cyclone is called eye. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो चक्रवात है उसके सेंटर को आई कहा जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है which is not a form of precipitation. तो आपको बताना है इनमें से कौन सा अवक्षेपण का प्रकार नहीं है। रेनफॉल, स्नोफॉल, फोग या फिर हेल। तो दोस्तों इनमें से जो फोग है वो अवक्षेपण का प्रकार नहीं है, तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, कोहरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is a metamorphic rock. आपको बताना है इनमें से कौन सी एक कायांतरित शैल है। तो दोस्तों इसमें जो कायांतरित शैल है आपको बताना है कौन सी है। मुख्यतः दोस्तों तीन प्रकार की जो रॉक्स हैं वो होती हैं, इग्नियस रॉक, सेडिमेंट्री रॉक और मेटामॉर्फिक रॉक। दोस्तों जो ग्रेनाइट और बेसाल्ट हैं ये इग्नियस रॉक का एग्जाम्पल है, और जो सैंडस्टोन है दोस्तों ये सेडिमेंट्री रॉक का एग्जाम्पल है। लेकिन हमसे यहाँ पर पूछा गया है दोस्तों मेटामॉर्फिक रॉक का, तो दोस्तों इसमें जो मेटामॉर्फिक रॉक है वो है स्लेट, तो ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा, स्लेट इसका राइट आंसर है। स्लेट जो है वो ये मेटामॉर्फिक रॉक है। मार्बल और स्लेट जो है दोस्तों ये मेटामॉर्फिक रॉक के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है which is a cold ocean current. तो आपको बताना है कौन सी एक ठंडी महासागरीय धारा है। तो दोस्तों इसमें जो ठंडी महासागरीय धारा है वो है लैब्राडोर। ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। बाकी गल्फ स्ट्रीम, क्रोशिया और मोजाम्बिक जो है दोस्तों यह गर्म महासागरीय धाराएं हैं। जो मोजाम्बिक है दोस्तों यह जो हिंद महासागर है उसके नज़दीक है, जो मोजाम्बिक मोजाम्बिक होगी और एक अगलुहास है, ये दोनों गर्म ओशन करंट हैं दोस्तों। और दोस्तों यह हिंद महासागर के नज़दीक हैं, यानी कि हिंद महासागरीय धाराएं हैं। नेक्स्ट है Sundarban is the name of. Sundarban नाम है तो दोस्तों सुंदरबन जो है दोस्तों ये क्या है? तो ये है ज्वारी वन, यानी कि टिडल फॉरेस्ट है, तो ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा, ज्वारीय वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों जो पश्चिम बंगाल का सुंदरी एरिया है, यानी कि जो डेल्टाइक क्षेत्र है वहाँ पर ये वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट है सहारा डिजर्ट is in. तो सहारा मरुस्थल कहाँ है? तो दोस्तों कहाँ है ये? तो ये है अफ्रीका में। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और ये है दोस्तों आप सभी को पता होगा विश्व का सबसे बड़ा जो मरुस्थल है। नेक्स्ट है और दोस्तों ऑस्ट्रेलिया जो है ऐसी कंट्री है वहाँ पर एक भी जो मरुस्थल है वो नहीं है। नेक्स्ट है which is not an island. इनमें से क्या आपको बताना है कौन सा एक द्वीप नहीं है? तो स्वीडन, आयरलैंड, ग्रीनलैंड या फिर क्यूबा। तो दोस्तों इसमें जो आइलैंड नहीं है वो है स्वीडन, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा स्वीडन। तो आइलैंड क्या होते हैं दोस्तों? आइलैंड जो होते हैं जो अपने चारों ओर पानी से घिरे हों उन्हीं को आइलैंड कहा जाता है। तो दोस्तों इसमें जो स्वीडन है दोस्तों तो ये है एक तरफ जो है दोस्तों वो नॉर्वे से घिरा हुआ है, यानी कि ये वाली जो इसकी साइड है, आप अगर यूरोप के मैप को देखेंगे, आप स्वीडन के मैप को देखेंगे तो आप पाएंगे कि दोस्तों जो स्वीडन है इसके इस तरफ जो है north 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 west side जो दोस्तों आप देखेंगे तो नॉर्वे कंट्री आती है। बाकी जो आयरलैंड, ग्रीनलैंड और क्यूबा हैं ये तीनों आइलैंड कंट्री हैं। नेक्स्ट है the administrative capital of South Africa is, दक्षिण अफ्रीका की प्रशासनिक राजधानी है। तो आपको दोस्तों ज्ञात होगा जो पिछली वीडियोस थी सेक्रेटरी क्लर्क एग्जाम में, तो मैंने आपको बताया था कि जो आपको अगर कोई क्वेश्चन आता है कि ऐसा कौन सी कंट्री है जिसकी तीन राजधानी है दोस्तों, वो है साउथ अफ्रीका। तो कौन कौन सी है दोस्तों, एक केपटाउन है, एक प्रिटोरिया है और एक है ब्लोमफोंटेन। तो दोस्तों एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल या फिर एग्जीक्यूटिव कैपिटल यहाँ पर पूछी है तो वो कौन है, वो है प्रिटोरिया। तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, प्रिटोरिया। बाकी दोस्तों जो कैप्टन और ब्लोमफोंटेन है, कैप्टन जो है दोस्तों ये कैपिटल है आपकी लेजिस्लेटिव कैपिटल है, और दूसरी जो है ब्लोमफोंटेन जो है वो दक्षिण अफ्रीका की जुडिशियल कैपिटल है। नेक्स्ट है longest mountain range in the world is, तो विश्व की आपको बताना है सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है। तो सबसे लंबी जो पर्वत श्रृंखला है वो है एंडीज। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, एंडीज। तो कहाँ पड़ती है दोस्तों, यह दक्षिण अमेरिका जो महाद्वीप है वहाँ पर पड़ती है, और सबसे ज़्यादा हिस्सा इसका आता है दोस्तों जो चिली कंट्री है उसके अंतर्गत। नेक्स्ट है viticulture refer to the production of, तो द्राक्षा कृषि किसके उत्पादन से संबंधित है। दोस्तों जो विटीकल्चर प्रोडक्शन है ये संबंधित है अंगूर से, ग्रेप्स से। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ग्रेप्स। नेक्स्ट है which is the largest producer of tea in the world, तो विश्व में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है, तो यह है दोस्तों चाइना, चीन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी चीन। Next question, which is known as the forbidden city, तो आपको बताना है फॉरबिडन सिटी के नाम से किसे जाना जाता है। दोस्तों ये जाना जाता है ल्हासा को, ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ल्हासा। तो ल्हासा कहाँ है दोस्तों, यह तिब्बत में पड़ता है। नेक्स्ट है the biggest lake in India is, तो भारत में सबसे बड़ी झील आपको बताना है कौन सी है, डल लेक, चिल्का, बुलर या फिर बेम्बानंद। दोस्तों जो सबसे बड़ी झील है वो है बेम्बानंद लेक, तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। कहाँ है दोस्तों, तो ये है केरल में। बाकी बुलर की बात करें दोस्तों ये फ्रेश वाटर लेक है, भारत की सबसे बड़ी, कहाँ है, जम्मू कश्मीर में, और चिल्का जो है ये है उड़ीसा में, सबसे बड़ी लैगून झील है। और डल लेक कहाँ है दोस्तों, तो यह है जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट है northern part of the west coast is known as, तो पश्चिमी समुद्र तट के उत्तरी भाग जानी जाती है, तो कौन से नाम से जानी जाती है दोस्तों, यह कोंकण तट के नाम से जाना जाता है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। यहाँ पर उत्तरी भाग पूछा है, अगर दक्षिणी पूछा होता तो दोस्तों इसका राइट आंसर होना था मालाबार तट। नेक्स्ट क्वेश्चन है south west monsoon blows during, तो दक्षिण पश्चिम मानसून डैश डैश के दौरान बहती है। दोस्तों दक्षिण पश्चिम मानसून जो है वो बहती है मई और सितंबर के बीच में। तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों आप सभी के लिए एक इन्फॉर्मेशन है या फिर आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, आप बताएंगे कि दोस्तों अभी आपने कौन कौन से रिसेंटली एग्जाम भरे हैं और आप कौन कौन से एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो और आप कौन से एग्जाम की क्लासेस इस यूट्यूब चैनल पर चाहते हैं, तो आप अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएं। नेक्स्ट है the capital of Lakshadweep is, तो आपको बताना है लक्षद्वीप की राजधानी कौन सी है इनमें। तो लक्षद्वीप की जो राजधानी है वो है कवरती, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, Kavaratti is right answer. Next question है, आपको पता होगा पोर्ट ब्लेयर जो है किसकी राजधानी है दोस्तों, तो वो है अंडमान निकोबार की। नेक्स्ट है the great Indian bustard is found in, तो भारतीय सोहन चिड़िया कहाँ पाई जाती है, तो ये पाई जाती है राजस्थान में, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट है Ranjit Sagar dam is built on which river, तो रंजीत सागर बांध जो है दोस्तों वो कौन सी नदी पर बना है, तो ये बना है रावी रिवर पर, ऑप्शन बी। तो जो पंजाब और दोस्तों जम्मू का जो एरिया है वहाँ पर यह पंजाब आप सकते हैं, पंजाब और जम्मू की बाउंड्री वहाँ पर लगती है दोस्तों, रावी रिवर पर यह बना है और इस पर दोस्तों एक अटल सेतु ब्रिज जो है वो भी बना है रावी रिवर के ऊपर और रणजीत सागर डैम है उसके नीचे। नेक्स्ट है blue revolution is associated with, आपको बताना है नीली क्रांति इससे संबंधित है, तो किससे संबंधित है, ये संबंधित है मछली से, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा मछली। नेक्स्ट है the largest coal producing state in India is, तो भारत में सर्वाधिक कोयला उत्पादक प्रदेश कौन सा है, तो कौन सी स्टेट है दोस्तों, वो है झारखंड, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। झारखंड के जो प्रसिद्ध दोस्तों कोयला सिटीज हैं दोस्तों झारिया और धनबाद जो हैं ये प्रसिद्ध कोल जो आ, कोल प्रोड्यूसिंग आप कह सकते हैं जो डिस्ट्रिक्ट हैं या फिर प्लेस हैं झारखंड के। नेक्स्ट है the biggest oil refinery in India is at, तो भारत में सबसे बड़ी जो तेल रिफाइनरी है वो कौन सी है दोस्तों, वो है जामनगर, ऑप्शन डी सही हो जाएगा जामनगर। कहाँ है दोस्तों, ये है गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है the most important ore of aluminium is, तो एल्यूमिनियम का सबसे मुख्य यस्क कौन सा है, सबसे मुख्य यस्क है एल्यूमिनियम का वो है दोस्तों बॉक्साइट, ऑप्शन ए सही हो जाएगा बॉक्साइट। आप एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर जो है दोस्तों वो कमेंट करके बताएं, और जो गैलेना है दोस्तों ये यस्क है लेड का। नेक्स्ट क्वेश्चन है the filament of an electric bulb is made of, बिजली का बल्ब का जो फिलामेंट है दोस्तों किसका बना होता है, ये बना होता है टंगस्टन का, ऑप्शन सी सही हो जाएगा टंगस्टन। नेक्स्ट है in firework the green flame is produced because of, तो पटाखों में आपको बताना है हरा रंग निकलता है किसकी वजह से। तो दिवाली पर दोस्तों आपने काफ़ी पटाखे फोड़े होंगे, तो आप देखते हैं जो पटाखे होते हैं उनमें लाल और हरी ज्वाला जो है वो निकलती है। तो यहाँ पर पूछा है जो ग्रीन जो रंग निकलता है हरा रंग वो किसकी वजह से होता है, तो ये होता है बेरियम की वजह से, ऑप्शन ए सही हो जाएगा बेरियम। और जो हरा होता है दोस्तों वो स्ट्रोंशियम की वजह से होता है। नेक्स्ट है long distance photography is facilitated by, तो आपको बताना है लंबी दूरी की फोटोग्राफी आपको बताना है इससे शुक्र की जाती है। तो किससे दोस्तों? तो ये शुक्र करी जाती है, यानी कि फैसिलिटेट इजी बनाई जा सकती है दोस्तों ये है इंफ्रारेड रेज के द्वारा। ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, इंफ्रारेड रेज। नेक्स्ट है detergent used for cleaning cloth and utensils contain. तो आपको बताना है कपड़ों और बर्तनों को धोने के, के लिए उपयोग होने वाले प्रक्षालकों में क्या होता है। तो दोस्तों ये होते हैं सल्फोनेट। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, सल्फोनेट। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, God bless you all.